हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का नई रेसिपी में। तो आज हम बनाने वाले हैं मीठी sev, जो कि आप देख रहे हो ये पंजाब में बहुत ज़्यादा फेमस है। बेसन से बनने वाला ये डिश है और बहुत आसानी से आप घर पे बना सकते हो। तो आज हम घर पे ही बनाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और हाँ, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले जो बटन है उसको जरूर दबा दें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आपको मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो बेसन sev बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक बाउल, और इसमें हमने लिया है बेसन, बारीक वाला बेसन लिया है। आप चाहो बारीक और मोटा मिक्स करके भी ले सकते हो, तब भी बन जाएगा। और उसके बाद हमें इसमें बीच में थोड़ा सा जगह बनाई, यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम बेसन है, एक कप बेसन है मतलब कि। और इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे हम, कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो, घी भी डाल सकते हो आप थोड़ा सा इसमें। तो दो चम्मच मैंने ऑयल डाला है इसमें, और पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो हम रेडी कर लेंगे। सॉफ्ट डो रेडी करना है, आटे की तरह या फिर मैदे की तरह बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है इसको, बस सॉफ्ट जितना रहेगा बनाने में बहुत ज़्यादा इजी रहेगा। फिर जितना ज़्यादा आप इसको टाइट रखोगे बहुत ज़्यादा फिर मुश्किल पड़ने वाला है, टाइट होगा तो। तो एक सॉफ्ट डो आपने रेडी कर लेना है बस, इसका और कुछ नहीं। तो बस ये बेसन का जो हमने सॉफ्ट डो है ये बिल्कुल इसी तरीके से आपने गूंद के रेडी कर लेना है। और बहुत ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता, सिर्फ दस मिनट में ये जो चीज़ें हैं बनने वाली हैं, दस मिनट के अंदर ये बन के रेडी हो जाएगा। अब इसको साइड में रखते हैं। अब हमें चाहिए एक sev मशीन, जो आप मार्केट में इजीली परचेस कर सकते हो या फिर आपके घर पे होगा, या इसी टाइप की कोई भी बहुत सारी जो डिज़ाइन की sev आती है तो आप वो मशीन जो है वो परचेस कर सकते हो। ये मैंने ऑनलाइन परचेस किया था, तो ये बहुत आसान है। इसको सबसे पहले प्रेस करके बटन को ऊपर इसके ऊपर की तरफ खींचना है, और जो भी साइज़ में आप बनाना चाहते हो उस टाइप की जो जाली है मोटी पतली उस sev वाली वो फिट कर देना है। मैंने यहाँ पे मोटी मोटी वाली जो जाली होती है इसके अंदर डिज़ाइन वो मैंने फिट कर दिया है। उसके बाद इसको ऊपर से थोड़ा सा ओपन करना और इसमें हम बेसन को भर देंगे। जो हमने बेसन का डो रेडी किया है इसको हम फिल कर देंगे इसी के अंदर। ये देखिए, ऐसे ही आपने डो का आप थिकनेस देख रहे हो कि कितना है, बस इतना ही आपको रखना है। मैंने सारे इसमें फिल कर दिया है एक ही बार में, और इसको हम ऊपर की तरफ से इसको बिल्कुल टाइट कर देंगे। हाँ, ये जो मशीन का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहो तो ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो। मैंने भी इसको ऑनलाइन ही परचेज़ किया है। और सबसे पहले आप इसको नीचे से इसको प्रेस करोगे तो ये ऊपर से जो आप देख रहे हो यहाँ पे कि यहाँ से sev जो है आपका निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो बस हम इसको फ्राई करते हैं, ऑयल में डालते हैं। तो ऑयल हम गैस के ऊपर रख देते हैं गर्म होने के लिए। तो सबसे पहले कोई भी आप ऑयल यूज़ कर सकते हो, घी भी यूज़ कर सकते हो, जो भी जैसे भी आप फ्राई करते हो, फ्राई करने के लिए यूज़ करते हो आप यूज़ कर सकते हो। ऑयल जो है गर्म हो चुका है, थोड़ा देखिए थोड़ा सा बेसन मैंने डाला और ये तुरंत के तुरंत ऊपर आ गया। इसका मतलब बिल्कुल सही है। अब हमें क्या करना है, मशीन को इसके ऊपर रख के ऐसे इसको दबाते जाना है और ये बिल्कुल बन के रेडी हो जाएगा। तो मैं दो बैच में इसको बनाऊँगा, इसीलिए मैंने अभी थोड़ा ही डाला है, अभी ज़्यादा बहुत ज़्यादा इसके अंदर नहीं डाल दिया, क्योंकि टेम्परेचर जो मेंटेन करके रखना है। तो जब तक इसके ऊपर झाग आपको दिखाई दे रहा होगा तब तक आपको नहीं पलटना है। जैसे इसके ऊपर से जब झाग ख़त्म हो जाए, मतलब कि बबल्स जो हैं वो ख़त्म हो जाए, तो इसको पलट के तुरंत ही निकाल लेना है। हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। अगर आपने भी इसको बहुत ज़्यादा पका दिया तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, तो इसलिए वो फिर सॉफ्टनेस नहीं होगी उसके अंदर। अब इसको निकाल के मैंने साइड में रख दिया। दूसरा बैच भी इसी तरीके से हम बना लेंगे। देखिए ऑयल जो है वो गर्म होना चाहिए, जैसे हम नॉर्मली घर में जो पकौड़े वगैरह बनाते हैं ना, जिस तरह की ऑयल में, वैसे ही होना चाहिए बिल्कुल। तो ऑयल बिल्कुल गर्म है। अब इसी तरीके से आपने दूसरा बैच भी बना लेना है। दूसरा बैच बना के भी मैंने रेडी कर लिया है, ये देखिए। तो ये टोटली डेढ़ सौ ग्राम जो बेसन है वो मैंने बनाया है। डेढ़ सौ ग्राम बेसन में ये बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इसके लिए चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए एक चौथाई कप पानी लिया है मैंने और आधा कप मैंने चीनी लिया है। आधा कप से भी थोड़ा सा कम ही लिया है क्योंकि ज़्यादा मीठा हम इसके ऊपर नहीं लगाने वाले, थोड़ा कम लगाएंगे। आपको ज़्यादा मीठा चाहिए आप चीनी की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हो। और उसके बाद चीनी को पानी के साथ एक बार उबाल लेना है, अच्छे से उबाल आने देना है। और इसमें एक फ्लेवर के लिए आप इलायची का पाउडर वगैरह जो भी आपको पसंद हो डाल सकते हो। उसके बाद एक तार की जो हल्की सी एक तार बनती है ना, आप ऐसे फिंगर से चेक करते हो, एक तार की जो चाशनी है वो हमें बनानी है। बस एक तार की जैसे ही चाशनी बन जाए गैस को बंद कर दें और तुरंत हम इसमें जो हमने sev रेडी किया है दो बैचेस में, इसको हम फटाफट से तोड़ के डाल देंगे। और गरम गरम चाशनी में ही डाल दो, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसके बाद हमें क्या करना है, इसको आप पहले तोड़ लें, इसको मैश कर लें थोड़ा सा, मतलब तोड़ लें हाथों से, तो ये टूट जाएंगे थोड़े सा। और वो मिक्स करते टाइम भी ये ऑलरेडी अपने आप ही टूट जाएंगे, उनको तोड़ने की वैसे ज़रूरत नहीं होती। अब इसको हम चाशनी में मिक्स करेंगे। तो चाशनी में मिक्स जैसे जैसे हम करते जाएंगे, जैसे हमारी चाशनी जो है वो ठंडी होती जाएगी, मतलब अभी तो बहुत ज़्यादा गर्म है क्योंकि पैन भी बहुत ज़्यादा गर्म है, चाशनी भी गर्म है और ये जो sev हमने बनाई ये भी गर्म है। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए छोड़ने के बाद, देखिए पाँच मिनट के लिए मैंने इसको छोड़ दिया था और पाँच मिनट के बाद ये बिल्कुल चाशनी जो है ये ठंडी हो चुकी है। तो इसका मतलब इसके ऊपर जो चाशनी है वो जमने लग गई है, यानी कि चाशनी जब ठंडी हो जाएगी, बिल्कुल चिल्ड, बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, चिल्ड नहीं मतलब वो तो फ्रिज में होगा, और नॉर्मल जब टेम्परेचर पे आ जाएगा तो इसके ऊपर जम जाएगी चीनी। तो इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए प्लेट में निकालने के बाद जो बिल्कुल परफेक्ट, जैसे आप देखते हो पंजाब में आप खाते हो ये, तो जितने लोग पंजाबीज़ हैं वो तो समझ गए होंगे कि क्या है ये, और जितने बाहर के जो लोग हैं या फिर जिनको नहीं पता इसके बारे में वो ट्राई कर सकते हो, घर में बना सकते हो। अच्छा लगे तो और बना के रख लेना, इसको आप महीनों तक खा सकते हो, बहुत आसानी से बन जाता है। और जब भी मीठा खाने का मन करे आप महीनों तक इसको आप स्टोर करके रख सकते हो, किसी डब्बे में आप डाल के रख सकते हो और महीनों तक आप इसको खा सकते हो। तो कैसी लगी रेसिपी बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट में, और मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ ऐसे ही और किसी वीडियो में। Thank you.
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइए। और हाँ, ऐसे ही अगर और हलवाई वाली रेसिपीज अगर आप देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है वो जरूर दबा दें ताकि आपको हमारी जो आने वाली वीडियोज है वो आपको मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।